Hello friends, welcome to Gargi classes. Gargi classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे भारत में नाभिकीय तकनीकी विकास के लिए संस्थागत संरचना, institutional structure for development for nuclear technology in India, जिसमें हम पढ़ चुके हैं परमाणु ऊर्जा आयोग, परमाणु ऊर्जा विभाग, परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर, औद्योगिक इकाइयाँ। उसी की अगली सीरीज में हम डिस्कस करेंगे, आज हम डिस्कस करेंगे परमाणु ऊर्जा विभाग के सात राष्ट्रीय स्वायत्त संस्थान, साथ में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। ये जो मेरा वीडियो है पार्ट थर्ड के रूप में है, तो आप पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड जो है परमाणु ऊर्जा आयोग और परमाणु ऊर्जा विभाग पर है, उसे आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, जिसे आप इजीली देख सकते हैं। पहले आप वो वीडियो देख लीजिए, उससे क्या होगा, आपको ये वाला वीडियो समझने में आसानी होगी और इस टॉपिक को आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। परमाणु ऊर्जा विभाग सात राष्ट्रीय स्वायत्त संस्थानों को भी आर्थिक सहायता प्रदान करता है, यानी सेवन जो, जो स्वायत्त ऑटोनोमस जो संस्थान है, ठीक है, उसको परमाणु ऊर्जा विभाग सहायता प्रदान करता है। तो वो देख लेते हैं कौन कौन से हैं। फर्स्ट है टाटा फंडामेंटल अनुसंधान संस्थान TIFR, जो कहाँ पर है, मुंबई। दूसरा है टाटा स्मारक केंद्र TMC मुंबई। तीसरा है साहा नाभिकीय भौतिकी संस्थान कोलकाता। नेक्स्ट है भौतिकी संस्थान IOP भुवनेश्वर। हरीशचंद्र अनुसंधान संस्थान HRI इलाहाबाद। गणितीय विज्ञान संस्थान IMSS चेन्नई। और सेवन है हमारा प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान IPR अहमदाबाद, जिसका मुख्यालय कहाँ है, गांधीनगर गुजरात में भी है। जिसमें से आज हम इंपॉर्टेंट दो जो संस्थान है, इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट संस्थान है, उनकी स्टडी करेंगे। एक तो टाटा फंडामेंटल अनुसंधान संस्थान, दूसरा है प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, यानी Tata institutional institutional fundamental research, ठीक है, इसके बारे में देखते हैं। जो TIFR है, इसकी स्थापना 1945 में होमी जहांगीर बाबा के नेतृत्व में की गई थी, ठीक है। तो इसका बेसिकली वर्क क्या है, बेसिकली वर्क ये है कि जितना जो हमारा प्राकृतिक विज्ञान है, गणित है, कंप्यूटर विज्ञान है, इसमें अनुसंधान करना, यानी नेचुरल साइंस, मैथमेटिक्स और जो कंप्यूटर साइंस है, इसके बीच इसके बारे में अनुसंधान करना और विभिन्न प्रकार की नई नई टेक्निक को डेवलपमेंट करना। और ये जो है अभी वर्तमान में क्या है, public public deemed research university का दर्जा इसको प्राप्त है। तो TIFR important है, 1945 में इसकी स्थापना हुई थी। अब एक संस्थान और है, वो है प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान, ठीक है, institution for plasma research, जो कहाँ है, गांधीनगर गुजरात में। अब ये जो है IPR रिएक्टर, ये क्या, सॉरी आईपी IPR जो क्या करता है, ये क्या करता है, प्लाज्मा से संबंधित नई नई टेक्निक्स जो होते हैं, नई नई रिसर्च जो है वो करता है, ठीक है। और इसी तरह जो हमारा जो हमारा प्रोजेक्ट है एक ITER रिएक्टर, विभिन्न देशों का कोलैबोरेशन है, इसके तहत क्या कर रहा है, जो हमारा प्लाज्मा अनुसंधान संस्थान जो है वो ITER के लिए टोकमक मशीन का निर्माण कर रहा है। और टोकमक मशीन ने इसने दो मशीनों का निर्माण किया गया है। कौन सा दो मशीन है, वो है आदित्य और एस एस टी वन। इन दो मशीनों का निर्माण यानी टोकमक मशीनों का निर्माण किया गया है, वो ITER रिएक्टर में यूज की जाएगी। साथ ही ITER रिएक्टर की टेक्निक के इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं। ITER रिएक्टर जो है एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसपे अलग से क्वेश्चन आ सकता है। तो इस पे मैंने क्या किया है, अलग से एक वीडियो भी बनाया है जिसमें आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी वे में ITER रिएक्टर को समझ सकते हैं कि ITER रिएक्टर होता क्या है और भारत को इसके क्या क्या लाभ है, भारत के लिए क्या क्या चुनौतियां हैं, क्यों हम नाभिकीय संलयन आधारित ITER रिएक्टर को बना रहे हैं। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। अब नेक्स्ट हम चलते हैं परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड जिसकी स्थापना कब हुई थी, 1983, atomic energy regulatory board AERB। ये क्या है, ये एक स्वतंत्र एजेंसी है जो परमाणु ऊर्जा के सुरक्षित उपयोग से संबंधित पहलुओं पर निगरानी रखती है। इसका गठन 15 नवंबर 1983 को भारत के राष्ट्रपति के आदेशों के अनुरूप हुआ था। इसका मुख्यालय मुंबई में है। बोर्ड का लक्ष्य है नाभिकीय ऊर्जा एवं आयननकारी विकिरण से लोगों के स्वास्थ्य या पर्यावरण को होने वाले नुकसान को कम करना। यानी क्या हो रहा है, जब हम नाभिकीय ऊर्जा का प्रयोग कर रहे हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर का यूज कर रहे हैं, तो उससे कुछ रेडिएशन निकलते हैं, ठीक है। तो ये जो आयोनाइजिंग रेडिएशन होते हैं ये क्या होते हैं, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। तो ये जो स्वास्थ्य, लोगों के स्वास्थ्य और पर्यावरण के लिए इनकी हानि क्या हो, कम से कम हो, ठीक है, लोगों को कम से कम नुकसान हो, तो इसको क्या करता है, ये रेगुलेट करता है जो हमारा AERB है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा ये कि बोर्ड द्वारा तय सुरक्षा मानक अंतरराष्ट्रीय एजेंसियों IAEA यानी अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी तथा अंतरराष्ट्रीय विकिरण बचाव कमीशन IGRP की सिफारिशों के समरूपी है। जो हमारा IAEA इंटरनेशनल लेवल पे जितने भी परमाणु रिएक्टर है उनकी निगरानी करता है, जो भारत के 22 रिएक्टर है उसकी भी निगरानी IAEA करता है, जिसका मुख्यालय कहाँ है, इसका मुख्यालय है वियना में। तो ये जो एजेंसी है जिस तरह से सुरक्षा मानक तय करती है उसी मानकों के आधार पर जो ये हमारा IAERB बोर्ड है वही सुरक्षा मानक तैयार करता है और देखता है कि जो परमाणु ऊर्जा रेडिएशन से जो खतरा है वो कम से कम हो, परमाणु ऊर्जा संबंधित कोई भी त्रासदी ना हो।
अब परमाणु ऊर्जा नियामक परिषद जो है इसके द्वारा भारत के सभी नाभिकीय विद्युत संयंत्रों की निरंतर विनियामकीय निगरानी रखी जाती है और उनके प्रचालन संबंधी लाइसेंस का नवीनीकरण करते समय इन संयंत्रों की सुरक्षा की आवधिक रूप से विस्तृत पुनरीक्षा की जाती है। अब क्या होता है कि जब भी कभी मतलब लाइसेंस क्या होता है एक पर्टिकुलर समय के लिए मिलता है, 10 साल 20 साल 30 साल, ठीक है। जब वो लाइसेंस को रिन्यू कराना होता है तो ये क्या करता है परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड AERB क्या करता है, ठीक है, पीरियड पीरियोडिकली क्या करता है, उसकी जांच करता है कि ठीक है संयंत्र में कोई कमी तो नहीं है, संयंत्र के जितने भी पार्ट्स है वो प्रॉपर वर्क कर रहे नहीं कर रहे, मेंटेनेंस की नीड है या नहीं है, कोई चेंज करने की आवश्यकता है नहीं है, इससे कोई खतरा तो नहीं हो सकता है। तो ये सब क्या करता है, इसको रेगुलेट करता है। अब हम देख लेते हैं एक नोट, ठीक है, ये करंट बेस पे है। करंट बेस में क्या हो रहा है, परमाणु ऊर्जा नियामक परिषद ने अपने विनियामक नियंत्रण को सुदृढ़ बनाने के लिए एक आधुनिकतम वेब आधारित सेवा जिसका नाम क्या है, विकिरण अनुप्रयोगों की ई लाइसेंसिंग यानी ई लोरा को क्रियान्वित किया गया है। तो ये जो ई लोरा जो क्या है, ये एक मॉडर्न वेब आधारित सर्विस है, ठीक है। तो ये जितने भी रेडिएशन से संबंधित जितने भी एप्लीकेशंस है उसकी ई लाइसेंसिंग करती है ये, ठीक है, उसको एग्जीक्यूट करता है कौन, AERB. तो AERB हमारा कंप्लीट हुआ। इस तरह से हमारा जो इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर जो है वो कंप्लीट हुआ, जिसमें हमने बारी बारी से सभी का अध्ययन कर लिया, परमाणु ऊर्जा आयोग का, परमाणु ऊर्जा विभाग का और परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड का। इस तरह ये सब एक कड़ी की तरह सब जुड़े हुए हैं और सब अपने अपने क्षेत्र में स्वायत्त होते हुए वर्क करते हैं। अब आता है एक परमाणु, भारत का त्रिस्तरीय परमाणु नाभिकीय कार्यक्रम। ये भी एक हमारा जो हमारा institutional structure of development of nuclear technology India उसका पार्ट है। क्यों? क्योंकि परमाणु भारत का त्रिचरणीय नाभिकीय परमाणु कार्यक्रम है, इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, thorium base fast breeder reactor का निर्माण करेंगे, हमारा अंतिम लक्ष्य है। और जितना फ्यूल हम देंगे उससे कहीं ज्यादा हम जनरेट करेंगे। तो ये एक हमारा परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का भाग है और इसको प्राप्त करने के लिए पूरा इंस्टीट्यूशन वर्क कर रहा है, इसीलिए इसको यहाँ पर डिस्कस किया गया है। बट इसके ऊपर मैं अभी यहाँ कंप्लीट डिस्कस नहीं करूंगी क्योंकि इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना दिया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है और हमारी प्लेलिस्ट में जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की गार्गी चैनल पर जो प्लेलिस्ट है वहां पर भी यहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कोप 21 में राष्ट्रीय दृष्टि से भारत के अपने निर्धारित योगदान आईएनडीसी लक्ष्य में कार्बन उत्सर्जन को कम करने के लिए ऊर्जा प्रौद्योगिकी के रूप में परमाणु को भी शामिल किया गया था। इस योगदान में सन 2032 तक 63 गीगावाट इलेक्ट्रिसिटी परमाणु आधारित क्षमता के निर्माण का संकल्प किया गया था, ठीक है। तो इसी लक्ष्य को पूरा करने के लिए हमारे रिएक्टर कितने हैं, 22 रिएक्टर है। साथ ही हम और रिएक्टर का निर्माण भी कर रहे हैं और उनकी क्षमता क्षमता में लगातार वृद्धि भी कर रहे हैं, जिससे क्या हो 2032 तक हम 63 गीगावाट का लक्ष्य प्राप्त कर ले। इतनी इलेक्ट्रिसिटी हम इलेक्ट्रिसिटी हम 2032 तक जनरेट कर सकेंगे अगर हम हमारी जो परमाणु आधारित क्षमता का निर्माण अच्छे से करें तो।
अभी हम जो इंस्टीट्यूशन स्ट्रक्चर जो है नाभिकीय तकनीकी का, उसको हम ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या हमने पढ़ा है, उसको हम एक फ्लो चार्ट के थ्रू पढ़ डिस्कस कर लेते हैं। तो फर्स्ट हमारा है एटॉमिक एनर्जी कमीशन, परमाणु ऊर्जा आयोग। ये क्या है, एक सर्वोच्च निकाय है, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में इसका कंट्रोल रहता है, प्रधानमंत्री इसको सीधे कंट्रोल करते हैं। ठीक है, 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। परमाणु ऊर्जा संबंधित जितने भी कंट्रोल्स है उनको ये रेगुलेट करता है तथा परमाणु ऊर्जा का शांतिपूर्ण उपयोग किस तरह से किया जाए उसमें भी यह कार्य करता है। अब इसके लिए क्या करता है ये, इसके लिए ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी और एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड इनकी हेल्प लेता है। अब इसकी हेल्प के लिए जो डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी है इसकी स्थापना 1954 में हो गई है। तो जो परमाणु ऊर्जा विभाग जो है, ठीक है, तो इसके अंदर क्या है, विभिन्न प्रकार के संगठन आते हैं। तो वो संगठन देख लेते हैं कौन कौन से आते हैं। फर्स्ट है आर एन डी सेंटर यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जो D A science and research council के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें फर्स्ट है हमारा Bhabha atomic research centre Mumbai यानी बार्क जिसको हम बोलते हैं। फिर दूसरा पढ़ा हमने India Indira Gandhi centre for atomic research Kalpakkam. तीसरा है हमारा centre for advance technology CAT Indore. फिर हमारा variable energy cyclotron centre Kolkata, atomic minerals directorate for exploration and research Hyderabad. ठीक है, तो ये हमारे पांच आर एन डी सेंटर्स हो गए। नेक्स्ट हमने देखा पीएसयू पब्लिक सेक्टर जो अंडरटेकिंग्स है उनमें देख लेते हैं nuclear power corporation of India NPCIL, मुख्यालय इसका क्या है मुंबई में। फिर है Indian rare earth limited Mumbai, uranium corporation of India Jaduguda Jharkhand, electronics corporation of India Hyderabad. फिर है भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड कल्पकम यानी भाविनी, ये कहाँ है कल्पकम। ये हमारी हो गए पीएसयूज। फिर हमने पढ़ा इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशंस, उसके अंदर कौन कौन सी थी, heavy water board Mumbai, nuclear fuel complex Hyderabad जिसको हम नाइस भी बोलते हैं। फिर है board of radiation and isotope technology Mumbai. फिर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन भी देख लेते हैं कौन कौन सी है। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन थी purchase and store Mumbai directorate, directorate of construction services and estate management Mumbai, general services organisation Kalpakkam. तो ये सब इंस्टीट्यूशन जो है, ठीक है, ये सब जितने भी संगठन है ये डायरेक्ट किसके अंतर्गत आते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी किससे लिंक्ड है, एटॉमिक एनर्जी कमीशन। नेक्स्ट हम देख लेते हैं जो सात जो हमारी इंस्टीट्यूशंस है जिनको परमाणु ऊर्जा विभाग जो सहायता प्रदान करता है वो कौन कौन से हैं। Institute of fundamental, so Tata institute of fundamental research TIFR Mumbai, फिर Tata memorial centre TMC Mumbai, Saha institution of nuclear physics Kolkata, institute of physics Bhubaneswar, institute of plasma research Ahmedabad, Harish Chandra research institute Allahabad and institute of mathematical science Chennai, atomic energy education society Mumbai. ये सारे संगठन ऐसे हैं जिनसे परमाणु, जिनसे ये क्या करते हैं, आर्थिक, जिनको आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है।
इस तरह से आज हमने RAS Mains के टॉप के सिलेबस के साइंस एंड टेक्नोलॉजी में फर्स्ट एंड सेकंड टॉपिक को कंप्लीट किया। फर्स्ट एंड सेकंड टॉपिक हमारा कंप्लीटली पूरा हो चुका है। मैंने टॉपिक टू टॉपिक हर पे वीडियो बनाया है, ठीक है, हर टॉपिक पे सीक्वेंस वाइज वीडियो बनाया है जिससे आपको आसानी होगी और आप इजीली देख सकते हैं। और टॉपिक को, हर टॉपिक को अच्छे से डिस्कस करने की कोशिश की है। और आज ही के इसके साथ ही हम इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि RAS Mains के अकॉर्डिंग क्या है, इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में एक्सपेक्टेड है कि आ सकते हैं। तो वो क्वेश्चन देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि परमाणु ऊर्जा आयोग के बारे में बताइए, ठीक है, परमाणु ऊर्जा आयोग के बारे में बताइए, परमाणु ऊर्जा के कार्य बताइए। ये आ सकता है हमारा फिफ्टी वर्ड्स में आ सकता है। फिर है भारत के नाभिकीय रिएक्टर जो कि वर्तमान में कार्यरत है उनके बारे में बताइए, तो उनके बारे में डिस्कस करना है। फिर है भारत का जो नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम है जिसमें हमें क्या डिस्कस करना है, जिसमें हमें बताना होगा जो हमारा थ्री स्टेज प्रोग्राम है उसके बारे में। फिर है हमारा परमाणु भट्टी के जो यूजेज है उसके बारे में, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में क्या अंतर है। फिर उसके बाद में हम बता सकते हैं परमाणु ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, भारत में परमाणु ऊर्जा के विकास का उल्लेख कीजिए, रेडियो एक्टिविटी क्या है, इसका दैनिक जीवन में क्या इंपॉर्टेंस है, परमाणु बम और हाइड्रोजन बम में क्या अंतर है, नाभिकीय तकनीकी एवं विकास संगठन की संस्थात्मक संरचना का उल्लेख कीजिए। ये हंड्रेड वर्ड्स में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, टेन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है। उसके अलावा एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है जिसका मैंने आंसर देने की कोशिश की है यहाँ पर, भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के विभिन्न चरणों की चर्चा करें, इसके समक्ष आने वाली प्रमुख चुनौतियां कौन-कौन सी है। हंड्रेड वर्ड्स में बन सकता है, टेन मार्क्स का, ठीक है। तो देख लेते हैं। तो सबसे पहले जब ये क्वेश्चन आता है भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम में चरणों की, तो चरण कौन कौन से थे, वो हमारा है India three stage nuclear power programme, तीन चरण, तीन चरणीय कार्यक्रम, ठीक है, उसको डिस्क्राइब करेंगे हम। पहले तो क्या करेंगे, इसको डिस्क्राइब करेंगे। उसको डिस्क्राइब करने के बाद हम देखेंगे चुनौतियां कौन कौन सी है। तो फर्स्ट चुनौती ये है एसएनए परमाणु करार और भारत के लिए एनएसजी छूट के बाद भारत का ध्यान थोरियम आधारित त्रिस्तरीय परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम की बजाय यूरेनियम आधारित परमाणु कार्यक्रम की ओर मुड़ता जा रहा है। अब हम सबको पता है कि हमारा जो भारत है वो एनएसजी का सदस्य नहीं है, जबकि एमटीसीआर, वासेनार, ऑस्ट्रेलिया, अदर जो ग्रुप्स है, ठीक है, जितने भी जो कंट्रोल करते हैं न्यूक्लियर वेपन्स को, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को, ठीक है, न्यूक्लियर जो रिएक्टर है उनको क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, ठीक है, उसका सदस्य है। लेकिन भारत अभी एनएसजी का सदस्य नहीं है, लेकिन भारत को एनएसजी में कुछ छूट मिली हुई है। साथ ही जो हमने एसएनए परमाणु करार किए हुए विभिन्न देशों के साथ, ठीक है, उससे भी हमें क्या है, बहुत बेनिफिट है। तो उस छूट के बाद क्या कर रहा है भारत जो है, ये लाभ देख रहा है और थोरियम की बजाय क्या कर रहा है, यूरेनियम के जो परमाणु संयंत्र है उन पर, उनकी ओर जाता जा रहा है। तो ये एक क्या हो गया, हमारा चुनौती है।
दूसरा है, अमेरिका में अन्य परमाणु देशों के मजबूत अप्रसार परमाणु अप्रसार धड़े नहीं चाहते हैं कि परमाणु अप्रसार संधि का एक गैर हस्ताक्षरकर्ता देश प्लूटोनियम के व्यापार में संलग्न हो। अब क्या है कि जो अमेरिका जो है उसके साथ हमने क्या किया है, वन टू थ्री एस एन ए परमाणु करार कर रखा है। उसके बावजूद क्या है, हम जो है एनपीटी पर हमने क्या है हस्ताक्षर नहीं किए गए हैं, जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है परमाणु अप्रसार संधि, ठीक है, तो उस पर हमने हस्ताक्षर नहीं किए गए हैं। तो हस्ताक्षर नहीं करने के बाद हमें क्या है, प्लूटोनियम की टेक्निक मिल जाएगी, ठीक है। प्लूटोनियम की टेक्निक मिलने के बाद क्या हो रहा है कि हम क्या कर रहे हैं, इसका व्यापार कर सकते हैं, तो साथ ही इसको क्या कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं। तो अमेरिका ऐसा नहीं चाह सकता है कि चाहता है कि भारत क्या करे, इसको रेगुलेट करे। तो ये भी एक बड़ी समस्या है इसको करने में। आई होप आपने ये टॉपिक अच्छे से समझा होगा। Thank you guys, bye. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिल सके।